Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हम करने वाले हैं poem Night of the Scorpion, जो कि Nizzim Ezekiel की लिखी हुई है। एंड इस Poem में पोइट अपने चाइल्डहुड एक्सपीरियंस के बारे में बताते हैं। तो फर्स्ट लाइन है Poem की, I remember the night, मुझे वो रात याद है। My mother was stung by a scorpion, जिस दिन मेरी मदर को, स्कॉर्पियन का मीन्स होता है बिच्छू, जिस दिन मेरी मदर को बिच्छू ने डंक मारा था। Ten hour of steady rain has driven him, वो कहते हैं कि दस घंटे से लगातार उस दिन बारिश आ रही थी। And to crawl beneath a sack of rice, और वो जो बिच्छू था वो हमारे घर में जहाँ पर चावल की बोरी पड़ी थी उसके नीचे क्रॉल वहाँ पर चला गया। Parting with his poison flash of diabolic tail in the dark room, he risk the rain again. तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि जब जो बिच्छू है उसने जो डंक है वो अपनी टेल के थ्रू मारा था। जब मेरी मदर उस डार्क रूम में गई तब बिच्छू ने क्या है मेरी मदर को डंक मारा टेल के थ्रू। Then जैसे ही उसने डंक मारा वो वापस चला जाता है रेन में, यानी कि वो वापस घर से चला जाता है। The peasant come like swarm of flies, तो वो कहते हैं कि जैसे ही ये बात लोगों को पता चली, पीजेंट यानी कि वहाँ के विलेजर्स को पता चलती है, तो जितने भी लोग हैं वो सभी क्या है इकट्ठे हो जाते हैं जैसे कि एक मधुमक्खी का झुंड हो। And buzz the name of God a hundred of time to paralyse the evil one, और वो भगवान का नाम बार बार काफ़ी यानी कि सौ बार क्या है जपते रहते हैं, जिससे कि एविल वन यहाँ पर बिच्छू के लिए आया है, स्कॉर्पियन के लिए आया है कि जो स्कॉर्पियन है उसे पैरालाइज हो जाए। क्योंकि जो विलेजर है वो ये सोचते थे कि जैसे जैसे बिच्छू आगे बढ़ेगा वैसे वैसे जो जहर है बिच्छू का वो उसकी यानी कि पोइट की मदर के बॉडी में फैलता जाएगा। इसीलिए वो प्रेयर करने लग जाते हैं कि जो बिच्छू है वो पैरालाइज हो जाए, एक जगह पर रुक जाए, जिससे कि बिच्छू का जो जहर है वो पोइट की मदर में ना फैले। With candle with lanterns throwing giant scorpion shadow on the mud baked walls. तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि जैसे ही लोगों को पता चला तो जो लोग हैं वो अपने साथ कैंडल्स लालटेन लेकर आते हैं, और जो वो लालटेन की रोशनी होती है वो क्या है मड बेक्ड वॉल, यानी कि जो मिट्टी की वॉल्स थी जो कि सूरज की किरणों के कारण बहुत ज़्यादा बेक्ड हो चुकी थी, उस पर वो जो पड़ती थी जैसे ही, यानी कि जैसे ही लालटेन वगैरह की रोशनी पड़ती थी या फिर वहाँ पर कोई चीज़ पड़ी हुई होती थी तो ऐसा लगता था कि थ्रोइंग जेंट स्कॉर्पियन शेडो, कि ऐसा लग रहा है कि वहाँ पर किसी शेडो यानी कि जो स्कॉर्पियन की शेडो बन रही है। यानी कि आप ये समझ सकते हो कि अगर कोई आ, कोई भी थिंग है उसकी रोशनी जब दीवार पर पड़ती है तो वो परछाई है जो वो शेडो है जो वो स्कॉर्पियन की लग रही थी। They search for him, he was not found. तो जितने भी लोग थे वो सभी क्या है स्कॉर्पियन को ढूंढने में लग गए, बट वो कोई भी उसे नहीं ढूंढ सका।
They click their tongues, वो बार बार अपनी जो टंग्स है यानी कि वो बार बार भगवान का नाम ले रहे थे। With every moment that scorpion made his poison moved in mother blood they said. और वो कह रहे थे कि जैसे जैसे यानी कि जो स्कॉर्पियन है वो आगे बढ़ता जाएगा वैसे वैसे जो स्कॉर्पियन का पॉइजन यानी जो जहर है वो मदर के ब्लड में मूव्ड यानी वो भी फैलता जाएगा। मे ही सिट स्टिल, और इसके बाद क्या होता है कि वे जितने भी लोग होते हैं गांव के वो बैठ जाते हैं। They said, वे कहते हैं, may the sin of your previous birth be burn away tonight they said. यानी कि जो पोइट की मदर होती है उन्हें बिच्छू ने काट लिया होता है, जिसके कारण जो मदर है वो ज़मीन पर लेट जाती है और जितने भी गांव के लोग होते हैं वो उनकी मदर के आसपास बैठ जाते हैं और वो कहते हैं कि शायद आज के दिन तुम्हारे जो सिन का मीन्स होता है पाप, या फिर तुम्हारे जो प्रीवियस बर्थ के यानी कि तुमने जो पिछले जन्म में कुछ भी गलतियां की होंगी वो सभी आज बर्न हो जाएंगी, यानी ख़त्म हो जाएंगी। टू नाइट they said, ये गांव के लोग कहते हैं। May your suffering decrease the misfortune of your next birth they said. तो यहाँ पर जो गांव के लोग हैं वो कहते हैं कि आज जो तुम्हें दर्द हो रहा है, जिस चीज़ से तुम सफरिंग कर रही हो, शायद ये जो सफरिंग है वो तुम्हारे आने वाले जो नेक्स्ट बर्थ है, आने वाले जन्म में तुम्हारे जितने भी मिसफॉर्चून है, जो दुख है या जो भी सफरिंग वगैरह है वो डिक्रीज़ हो जाएंगी। May the sum of all evil balance in this unreal world, यानी कि तुमने जो कुछ भी गलतियां की हैं वो सब क्या है बैलेंस हो जाएंगी। यानी कि जो तुम दुख भोग रही हो उससे क्या है तुम्हारे जो जितने भी पुराने पाप वगैरह हैं वो सब कुछ ख़त्म हो जाएंगे, बैलेंस में आ जाएंगे। Against the sum of good become diminishes by your pain, कि जितनी भी तुम्हारी गुड्स चीज़ें हैं वो सभी क्या है अच्छे होंगी और जो भी तुम्हारे पेन है उससे क्या है तुम्हारी जो भी गलती हैं वो सब दूर हो जाएंगी। May the poison purify your flesh, कि शायद ये जो जहर है वो तुम्हारे जो शरीर है, फ्लैश है, मांस को प्योरीफाई कर रहा है। Of desire and your spirit of ambition, तो वो कहते हैं कि शायद ये जो जहर है वो प्योरीफाई कर रहा है तुम्हारी डिज़ायर को, तुम्हारी जो लक्ष्य है और जो स्पिरिट है यानी कि आत्मा है उसे क्या है ये प्योरीफाई कर रहा है। They sat around on the floor with my mother in the centre. तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि जितने भी गांव के लोग थे वो मेरी मदर के चारों ओर यानी ज़मीन पर चारों ओर बैठ जाते हैं और जो मेरी मदर है वो सेंटर में लेटी हुई है। The peace of understanding on each face, यहाँ पर वो कहते हैं कि जो गांव के लोग हैं उन सब के फेस पर क्या है पीस, शांति है, यानी कि वो एक दूसरे को समझा रहे हैं, सहानुभूति है, सिंपैथी है एक दूसरे के लिए। More candle, more lanterns, more neighbourhoods, neighbours, more insects and endless rain. तो जो पोइट है वो कहते हैं कि उस दिन बहुत सारे लोग यानी कि जैसे जैसे लोगों को पता चलता गया वैसे वैसे जितने भी गांव के लोग थे वो सभी इकट्ठा होने लगे। बहुत सारी कैंडल्स थी, बहुत सारे लालटेन्स, यानी कि वो जो जितने भी लोग थे वो अपने साथ लालटेन्स लेकर आए थे।
और उस दिन बहुत ज़्यादा क्या है एंडलेस रेन हो रही थी। My mother twisted through and through groaning on a mat. जो मेरी मदर है वो मैट पर लेटी हुई थी और वो बहुत ज़्यादा क्या है रो रही थी क्योंकि उन्हें बिच्छू ने काटा हुआ था, जिसके कारण उनको बहुत ज़्यादा पेन हो रहा था। My father sceptic rationalist trying every curse and blessing power mixture herb and habit. जो उनके फादर थे वो यानी कि अंधविश्वास में कम बिलीव करते थे और वो क्या है कि यानी कि काफ़ी क्योर करने की कोशिश करते हैं। तो वो एक पाउडर वगैरह लगाते हैं, मिक्सचर लगाते हैं, कुछ जड़ी बूटियाँ हैं जो वो पैर पर लगाते हैं जिससे कि जो पेन है वो कम हो जाए। He even poured a little paraffin upon the bitten toe. इसके साथ ही क्या है कि जो पोइट के फादर हैं वो जहाँ पर यानी कि जो पैर के टोए यानी अंगूठे पर जहाँ पर बिच्छू ने काटा था वहाँ पर पैराफिन यानी कि मिट्टी का टे जो तेल है वो डालते हैं and put a match of it और उसको क्या है माचिस की तिली से जला देते हैं। जिसके कारण क्या होता है कि I watch the flame feeding on my mother. जो पोइट है वो बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं और वो कहते हैं कि मैं देख रहा था ये सब कुछ क्योंकि मैं छोटा था, यानी कि जो पोइट है वो छोटे होते हैं, हेल्पलेस होते हैं, उन्हें समझ ही नहीं आ रहा था कि इस सिचुएशन में क्या किया जाना चाहिए। तो जब वो देखते हैं कि उनकी मदर का जो पैर है उस पर मिट्टी का तेल डालने से और यानी कि माचिस से उसे जला देने से उसे ऐसा लग रहा था कि जो ये फ्लेम है, ये जो आग है वो मेरे जो मदर है उसको फीडिंग कर रही है। तो यहाँ पर जो दूसरे लोग थे वो ये सोचे थे कि शायद इससे भी क्या है उसकी जो मदर के पाप वगैरह हैं वो धुल जाएंगे। एंड इसके बाद क्या होता है कि I watch the holy man perform his rite to tame the poison with an incantation. तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि इसके साथ ही एक होली मैन को भी बुलाया गया जिसने बहुत सारे मंत्र वगैरह पढ़े to tame the poison. Tame का मीन्स होता है कंट्रोल करने के लिए जहर को, विद एन इनकेंशन यानी कि उन्होंने बहुत ज़्यादा क्या है मंत्र वगैरह को पढ़ा था। After twenty hours it lost its sting. और जैसे ही बीस घंटे बीते धीरे धीरे क्या है कि वो जो डंक बिच्छू का मारा हुआ था, जो जहर था वो धीरे धीरे कम होने लग गया, जो दर्द था वो क्या है कम होने लग गया। My mother only sat, और मेरी जो मदर है वो सही हो गई और उन्होंने बोला thank God the scorpion ticked on me and separate my children. तो जो पोइट की मदर है वो भगवान का शुक्रिया अदा करती है कि शुक्र है भगवान ने यानी कि जो स्कॉर्पियन है उसने मुझे काटा, मेरे बच्चे को नहीं काटा, यानी कि जो स्कॉर्पियन था उसने मेरे बच्चे को नहीं काटा, जो मेरा बच्चा है वो सेफ है। तो इस Poem की मेन जो थीम है वो यही है मदरहुड की। जो मदर है यानी कि उनके बिच्छू काट चुका था, उनको इतना पेन था, फिर भी जैसे ही वो सही होती है उनका पेन थोड़ा कम होता है, वो भगवान का शुक्रिया अदा करती है कि शुक्र है मेरे बेटे को नहीं काटा। इसके साथ ही यहाँ पर हमें यानी कि अंधविश्वास के बारे में भी देखने को मिलता है कि जो गांव के लोग थे वो अंधविश्वास रखते थे कि वो ये सोचते थे कि ये जो बिच्छू ने काटा है इससे क्या है कि जो उसकी मदर को सफरिंग हो रही है, शायद वो जो प्रीवियस बर्थ में जो भी सीन वगैरह की हैं वो शायद बैलेंस में आ जाएं या फिर जो नेक्स्ट बर्थ में जो भी मिसफॉर्चून्स वगैरह हैं वो कम हो जाएंगी। इसके साथ ही यहाँ पर एक और चीज़ देखने को मिलती है, वो है कि गांव के जो लोगों का आपस में जो भी लव अफेक्शन है वो कि जैसे ही गांव के लोगों को पता चलता है कि पोइट की मदर को बिच्छू ने काटा है तो सभी लोग वहाँ पर इकट्ठा हो जाते हैं एक दूसरे के लिए और उनके जो मन में एक दूसरे के प्रति क्या सिंपैथी होती है। सो I hope आपको ये जो Poem समझ में आ गई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, आपका डाउट दूर कर दिया जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो please like my video, subscribe my channel. Thank you friends for watching my video. Thank you.